नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, पिछले कुछ समय में बहुत सारे डिजीज का आउटब्रेक देखने को मिला है, जैसे इबोला, एचआईवी, सारस यानी severe acute respiratory syndrome, Middle East respiratory syndrome, bird flu, swine flu. और खास बात यह है, इन सभी डिजीज का जो ओरिजिन है वो एनिमल्स में लोकेट किया गया है। ये सभी जूनोटिक डिजीज हैं जो एनिमल्स से ह्यूमन बींग्स में ट्रांसमिट होते हैं। और देखो, अभी कोविड नाइन्टीन की जो महामारी चल रही है, इसका भी जो ओरिजिन है वो एनिमल्स में लोकेट किया गया है। नोवल कोरोना वायरस जिसकी वजह से कोविड नाइन्टीन की महामारी फैली हुई है, ये विश्वास किया जा रहा है चमगादड़ से ओरिजिनेट हुआ ये नोवल कोरोना वायरस। हालांकि देखो, कुछ एक्सपर्ट्स ऐसे भी हैं जो ये एडवोकेट करते हैं पेंगोलिन से या फिर सी की किसी दूसरी स्पीसीज से ये नोवल कोरोना वायरस ओरिजिनेट हुआ। और इसके अलावा कुछ दूसरी थ्योरीज भी हैं। यूएसए वाले कहते हैं कि चाइना की एक लेबोरेटरी में ये वायरस जनरेट हुआ, जबकि चाइना वाले भी कहते हैं यूएसए की आर्मी ये वायरस यहाँ पर छोड़ के गई। लेकिन मेन जो विश्वास किया जाता है अभी तक वो यही किया जाता है कि किसी एनिमल से ये नोवल कोरोना वायरस जो है वो ओरिजिनेट हुआ है चाइना की वुहान सिटी में। वुहान देखो सी फूड की एक बहुत बड़ी मार्केट है। कई देशों से जो सी फूड है या फिर वाइल्ड लाइफ की जो स्पीसीज हैं वो चाइना की वुहान सिटी में लाई जाती हैं बेचने के लिए। अब देखो, क्वेश्चन ये उठता है कि आखिरकार ऐसा क्यों हो रहा है कि पिछले कुछ समय में बहुत सारे ये जूनोटिक डिजीज इमर्ज होके आए हैं, मतलब पैथोजेंस एनिमल्स से ह्यूमन बींग्स में ट्रांसमिट हुए हैं पिछले कुछ समय में। ऐसा क्यों? ऐसा देखो दो तीन रीजंस के कारण है। पहला रीजन ये है, फॉरेस्ट का बड़े स्केल पे डिस्ट्रक्शन हुआ है। ऐसे फॉरेस्ट जहां पे पहले ह्यूमन बींग्स का इंटरवेंशन नहीं के बराबर होता था, मतलब फॉरेस्ट का वो एरिया जहां पे ह्यूमन बींग्स जाते ही नहीं थे कभी, इसलिए वहां पे वाइल्ड लाइफ अच्छे से पनपती थी। लेकिन फॉरेस्ट का बड़े स्केल पे डिस्ट्रक्शन हुआ है तो वो फॉरेस्ट का एरिया जो पहले अछूता था ह्यूमन बींग्स से, वो भी ह्यूमन बींग्स के क्लोज आ गया है। तो इसलिए उस फॉरेस्ट एरिया में रहने वाली जो वाइल्ड लाइफ की स्पीसीज हैं वो भी ह्यूमन बींग्स के नज़दीक आ गई हैं, तो उनसे नए नए वायरसेस का ह्यूमन बींग्स में ट्रांसमिशन का खतरा बढ़ गया है। दूसरा, वाइल्ड स्पीसीज की फार्मिंग बड़े स्केल पे होने लगी है, क्योंकि देखो बहुत से लोग ऐसे हैं जो वाइल्ड स्पीसीज को खाना पसंद करते हैं, इसलिए इनकी बिक्री बहुत होती है लीगल तरीके से, इलीगल तरीके से। तो इन वाइल्ड स्पीसीज से जो वायरस है ह्यूमन बीइंग से ट्रांसमिट होने लगे हैं, क्योंकि इनको बड़े स्केल पे खाया जाने लगा है। नेक्स्ट फैक्टर आर्टिकल में बताया जाता है कि देखो फॉरेस्ट एरियाज में इकोनॉमिक एक्टिविटीज भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई हैं। काइंड ऑफ पहले फैक्टर से मिलता जुलता फैक्टर है। फॉरेस्ट एरियाज में रोड्स को बनाना हो, माइनिंग करनी हो, ह्यूमन बींग्स बहुत ज़्यादा एनिमल्स के क्लोज कॉन्टैक्ट में आ गए हैं, तो एनिमल से वायरसेस के ट्रांसमिट होने का या फिर दूसरे पैथोजेंस के ट्रांसमिट होने का जो खतरा है ह्यूमन बींग्स में वो बढ़ गया है। इसके बाद एग्जाम्पल दिया जाता है निपा वायरस का एंड हेंड्रा वायरसेस का। देखो जो निपा वायरस है वो पहले बैट से पिग्स में आया और बाद में ह्यूमन बींग्स में ट्रांसमिट हुआ। उसी प्रकार से ये जो हेंड्रा वायरस है ये बैट से हॉर्सेस में आया और उसके बाद ह्यूमन बींग्स में ट्रांसमिट हुआ। तो ये एक एग्जाम्पल है जो हमें बताता है वाइबल इकोसिस्टम को मेंटेन करना क्यों जरूरी है। आप ह्यूमन सेटलमेंट्स के आसपास बैट्स यानी चमगादड़ों की कॉलोनी मत बनने दीजिए, उनको फॉरेस्ट में रहने दीजिए। इसके बाद देखो आर्टिकल में ये बोला जाता है कि फॉरेस्ट में बायोडाइवर्सिटी को मेंटेन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। फॉरेस्ट एरियाज में जहां पर ह्यूमन इंटरवेंशन काफ़ी कम हुई है वहां पे बहुत सारे वायरसेस या दूसरे पैथोजेंस मिल सकते हैं वाइल्ड एनिमल्स में। जितना आप फॉरेस्ट को डिस्ट्रॉय करोगे, जितना आप फॉरेस्ट के अंदर इंटरवेंशन करोगे, रोड बनाओगे, डैम बनाओगे, माइनिंग करोगे, तो आप उन एनिमल्स के नज़दीक जाओगे और खतरा और ज़्यादा बढ़ेगा कि ये जो पैथोजेंस हैं वो एनिमल से ह्यूमन बींग्स में ट्रांसमिट हो सकते हैं। बहुत सारे देशों की जो सरकारें हैं उनको देखो ये लगता है कि ये जो काफ़ी फॉरेस्ट एरिया बचा है इनका इस्तेमाल किया जा सकता है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को बूस्ट करने के लिए। देखो फॉरेस्ट एरिया का अगर इस्तेमाल किया जाता है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के लिए, शॉर्ट टर्म में तो ग्रोथ रजिस्टर हो सकती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में वही हाल होगा जो अभी देखने को मिल रहा है। कोविड नाइन्टीन की महामारी की वजह से वर्ल्ड के ज़्यादातर हिस्सों में फिलहाल लॉकडाउन है। पचास हजार से ज़्यादा लोगों की डेथ अभी तक हो चुकी है। इकोनॉमी को बहुत बुरी तरह से नुकसान पहुंचा है। अगर देखो इकोसिस्टम को हम नुकसान नहीं पहुंचाते तो शायद ये जो आज के समय में सिचुएशन देखने को मिल रही है ये सिचुएशन ना देखने को मिलती। तो विभिन्न देशों की सरकारें फ्यूचर में जब ये सोचें कि हाँ इन्वायरमेंटल संबंधित क्लियरेंस को हमें लिबरलाइज करना है, फॉरेस्ट को काटने के लिए अप्रूवल देना है, तो ये सब चीज़ें जरूर सोचें कि शॉर्ट टर्म में आपको इससे फायदा हो सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में अगर आप फॉरेस्ट को डिस्ट्रॉय करोगे तो आपको नुकसान ही होगा बहुत सारे तरीकों से। इसलिए आप इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट कीजिए। इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करने से आपकी हेल्थ प्रोटेक्शन भी सुनिश्चित होगी। ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.